Hi everyone, welcome to Global Online, this is Ankita सूथ, so research ethics के important questions आज हम discuss करेंगे जो की upcoming examination में आपको as it is देखने को मिल सकते हैं साथ ही आपको कुछ ऐसे tips और tricks बताऊंगी जिससे easily students आप exam में अच्छा score कर पाऊगे Paper 1 के best preparation के लिए complete course में लेकर आई हूँ जो की students examination के difficulty level and previous examinations को बहुत अच्छे से analyze करने के बाद बनाया गया है इसमें daily life lectures के साथ आपका पूरा syllabus cover तो हो ही जाएगा साथ ही आप लोगों को हम topic wise MCQs and PYQs भी practice करवाते हैं ताकि आपको ये पता लगता रहे कि जो आप पढ़ रहे हो उसमें से कैसे questions examination में पूछे जाती है mock test available है और बहुत ही जादा important है ये 5000 plus MCQ question bank जिसमें हर एक unit wise questions आपको मिल जाएंगे इसके बाहर से कुछ भी exam में नहीं आता है तो ये बहुत important हो जाता है कि आप exam से पहले at least 2-3 बार ये questions को practice कीजिए new batch हमारा upcoming Monday से start होने वाला है तो आप इसको join कर सकते हो and free videos को देखने के लिए global online app को ज़रूर डाउनलोड कीजिए store section पर search बार में लिकिए course का नाम जैसे ही आप content पर जाते हो आपके सामने कुछ free videos आ जाएंगी मेरे separate complete courses आ जाएंगे जिसके लिए जो कि exam के लिए काफी है इसके बाहर से ना आपको कोई book लेने की जरूरत है ना आपको कोई extra mock test के लिए pay करने की जरूरत है इस course के बाहर से कुछ भी exam में नहीं आता है last year भी बहुत से बच्चों ने सिरफ इसी से पढ़ाई करके अपने examination को बहुत अच्छे score से qualify किया था पीवाई की उस आप देख सकते हो pdf and video solution आपको मिल जाते हैं इसमें आपके state के साथ साथ बाकी के states के जो question papers है वो भी आपको मिल जाएंगे ताकि आप लोगों की बहुत अच्छे से practice भी होती रहे आप सभी students इस course को join करने के लिए बस given numbers पर whatsapp के जरीए contact कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का पहला question है from the point of view of research ethics which of the following is least one level in research ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा topic है वो है research ethics तो आप लोगों को इसका meaning पता होना चाहिए ठीक है तो ethics का मतलब होता है नैतिकता यानि कि अगर हम लोग कोई भी काम करते हैं तो उसकी कुछ नैतिक rules होते हैं ठीक है कुछ rules होते हैं कुछ regulations होती हैं तो research जो process है complete उसको जो हम complete करते हैं तो उसमें भी कुछ rules होते हैं नैतिकताई होती है ठीक है तो यहाँ पे बोला गया है कि research ethics related कौन सा point है जो कि least vulnerable है तो पहला option है problem formulation and identifying the variables involved यानि कि जो भी problem है जो भी हमारी research की problem है उसको formulate करना उसको अच्छे से ढूणना ठीक है और उसमें जो भी variables involved है उनको identify करना दूसरा option बोलता है data analysis and interpretation तो जो भी data है information है जो हमने collect किया है उसको हम लोग analyze करेंगे and then उसको interpret करेंगे यानि कि इसकी व्याख्या और visualization करेंगे अगला option है reporting of research result and their implications यानि कि research में हमने data collect किया ठीक है उसका जो भी होगा result उसकी हम लोग क्या करेंगे proper report generate करेंगे ठीक है and उसकी जो भी implications होंगी उनको भी report में हम add करेंगे next option बोलता है citing a theory in support of the one's thesis यानि कि जो कोई person है जिसने already thesis बनाई हुई है ठीक है उसके लिए हम क्या करेंगे theory का support लेंगे ठीक है तो यहां पर आप लोग देख सकते हो कि least vulnerable पूछा गया है ठीक है तो इसका मतलब होता है एक तरह से हम बोलेंगे helpless option कौन सा है ठीक है तो आप लोग देख सकते हो कि जो research की report generate करना ठीक है result आ जाता है उसकी जो report generate करना and उसको implicate करना that is the least vulnerable type ठीक है so option no.3 is the right answer question no.2 आता है हमारे पास कि identify the unethical practice of a researcher from the following तो unethical यानि कि unethic ठीक है यानि कि वो rules and regulations को follow नहीं कर रहे है तो पहला इसमें point है avoiding plagiarism तो plagiarism क्या होता है यह आप लोगों को पता होना चाहिए plagiarism होता है एक तरह से copy करना ठीक है मान लीजिए कि किसी content को हम लोग as it is कहीं से उठा करके कहीं पर copy कर देते हैं तो उसमें हम लोग plagiarism add कर रहे हैं ठीक है तो दूसरा है avoiding manipulation यानि कि जो उसकी hair fare होती है उन चीजों से बचना तीसरा है avoiding duplication ठीक है duplication duplicate चीजों का आप लोगों को मतलब पता है कि एक ही चीज को अगर हम लोग बार बार लिखते हैं यह सोचके कि जो हमारी research की thesis हैं जो हमारे notes है उसमें हम लोग pages बढ़ाएंगे तो यह चीज use होती है ठीक है तो इसमें बूला गया है कि हम उसको avoid करेंगे next बोलता है avoiding reliable information ठीक है यानि कि जो विश्वसनी जानकारी होती है उसको हमें avoid करना चाहिए ठीक है तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो right answer है option number 4 कि जितनी भी reliable information होती है उसको ही अगर हम लोग avoid कर देंगे तो वो unethical ही होगा हमेशा students यहाँ पे क्यों confused होते हैं वो unethical की जगा ethical के point of view से चीज़ों को देखते हैं और वो question गलत कर देते हैं ठीक है तो यहाँ पे बहुत easy question है कि plagiarism जो है उसको हमें avoid करना चाहिए यहाँ पे बोला है कि नहीं करेंगे हमें करना चाहिए ठीक है manipulation को भी avoid करना चाहिए and duplication को भी avoid करना चाहिए and जो भी reliable यानि कि जरूरी information है research से related हमेशा हमें उसी को add करना चाहिए ठीक है तो एक बात मैं और बताना चाहती हूँ जो research ethics होते है न यह exactly होते क्या है तो यह कुछ guidelines होती है ठीक है जिससे कि हम लोग research को responsibly conduct कर सकते हैं and this में कुछ ethical principles होते है social responsibilities से related अब हम लोग research कर रहे है तो वह एक social activity है ठीक है बहुत सारे लोग उस पे dependent हो सकते हैं ठीक है तो ethics always help us to identify right और wrong, differentiate good और bad तो इसलिए न इतिकता हैं जो है वो use की जाती है ठीक है आप सभी students को paper one में help करने के लिए एक free telegram group में लेकर आई हूँ अंकीता सोथ paper one net set preparation नाम से आप इसको search कर सकते हैं and students इस group की खास बात यह है कि आपको कोई भी guidance चाहिए आपको भी सवाल मुझसे पूछना चाहते हो तो directly मुझसे यहाँ पर contact कर सकते हैं साथ ही जो भी मेरी classes रहती है उनके pdf और links आपको मिलते रहेंगे ताकि आपकी कोई भी class मिसना हो and बहुत आसानी से आप सभी paper one में at least 100 में से 80 plus score कर सकें तो आपके proper guidance के लिए यह channel बहुत important है इसको जरूर आप सबको free में join कर लेना है next question is the scope of violating research ethics is considered to be relevant in respect of which of the following stages of research study ठीक है तो research study के stages अगर आप लोगों को पता है तो यह question आप लोगे एक second में solve कर सकते हो ठीक है तो यहाँ पर बोला गया है कि violating research ethics को हम जो है किस तरह से जो है violate करेंगे ठीक है relevant in respect of which of the following stages तो पहला है यहाँ पर formulating research hypothesis hypothesis का मतलब मैंने आप लोगों को बताया है कि इसका मतलब होता है अनुमान लगाना ठीक है so research में अगर हम लोग अनुमान लगाते हैं उसको formulate करते हैं and setting up a null hypothesis for testing it ठीक है उसके बाद null hypothesis को हम इसके लिए testing के लिए use करेंगे next आता है defining and delimiting the scope of the research study ठीक है so research जो complete process है ठीक है उसमें जितनी भी चीज़ें होती है उसको हम define करेंगे and deliminate करेंगे next option है analysis and interpreting research data so जो भी data है जो भी information हमने collect की है field में जाकर के या google के थूँ या जैसे भी ठीक है उसको analyze करना and उसको interpret करना next is it defining in defining a research population and method of sampling ठीक है next is reporting the research findings and using the same as a basis of policy formulation ठीक है so research में हमने जो कुछ भी चीज़ें collect की है जो कुछ भी हमारी findings है उसकी report generate करना ठीक है and उसको क्या करना उसको एक policy formulation के basis के रूप में use करना ठीक है तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें option number 3 में ठीक है पहले तो option number A है हमारा जो की select नहीं होगा ठीक है क्योंकि research hypothesis अगर हम generate करते हैं and उसके बाद null hypothesis को हम यहाँ पे set कर रहे हैं तो यह तो कोई logic ही नहीं है ठीक है next है defining and delimiting the scope of the research study ठीक है तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो option number D and E that is option number 4 is the right answer तो यह क्यों है right answer क्योंकि इसमें हम लोग research population को ठीक है research population को define कर रहे है and जो भी method of sampling है यानि कि sampling का मतलब है कि कहां से हमने data को collect किया ठीक है हम लोगोंने field में जाकर काम किया है या फिर हमने online ही data collect किया है यह सब चीजें important है ठीक है and जो research की हमारी findings है जो भी हमने अभी तक काम किया है उसके proper report बनाना ठीक है and policy formulation के basis को ध्यान में रखते हुए काम करना next question है which of the following statements is true in the case of a test prepared by you as a teacher तो अगर आप teacher है ठीक है तो आपने एक test prepared किया तो इन में से कौन से statement उसके regarding true है एक test जो है वो reliable है अगर वो objective है if a test is reliable it is objective ठीक है तो यहाँ पर यहीं बोला गया है कि अगर कोई test reliable है तो वो objective होगा objective type questions जो होते हैं if a test is valid it is reliable also ठीक है next है if a test is reliable तो ही उसको valid बोला जाएगा next है अगर एक test valid भी है एक test reliable भी है ठीक है तो ही उसको जो है हम usable बोलेंगे यानि कि validity और reliability दोनों चीज़ें होगी ठीक है तब ही क्या होगा तब ही उसको हम particular test को जो है वो use कर सकते हैं तो यह थोड़ा सा मतब ऐसे तो easy question है बट students इसमें confused हो जाते हैं तो सबसे पहले आपको meaning पता होने जाए reliability के validity के ठीक है तो validity क्या होती है एक test को तब valid भाना जाता है ठीक है कि जब वो measure करता है कि क्या-क्या basis में हम लोग उने उस test को generate किया है जैसे अगर किसी person की माल लीजए कि हम लोग mental ability को check करने के लिए test बना रहे हैं तो उसी से related questions होने चाहिए extra उसमें कुछ भी नहीं होना चाहिए इस तरह की चीज़ों को बोलते हैं validity ठीक है तो जो भी test होता है अगर valid ठीक है तो उसको reliable भी बोला जाता है next आता है reliability क्या होता है ठीक है so reliability का मतलब होता है consistency ठीक है यानि कि हम किस level पे किसी particular person को measure कर रहे है ठीक है it means the consistency with which a test yields the same result over the time in measuring whatever they do measure ठीक है यानि कि अभी जो मैं questions आप लोगों के साथ share कर रही हूँ तो मान लीजे कि आगे आने वाले चार साल के बाद भी ये videos लोग पसंद कर रहे हैं इसका मतलब है कि जो questions है वो reliable है वो सिरफ अभी के लिए ही useful नहीं है वो आगे आने वाले time पे भी use होंगे ठीक है तो एक test को reliable बोला जाता है without being valid तो next आते ही है objectivity ठीक है तो अगर हम लोग किसी person के score को इनके opinion को ठीक है या फिर bias judgment जो होती है उसको eliminate करते हैं तो उसको objectivity बोला जाता है ठीक है usability होता है कि जो एक ही particular चीज अगर बार बार use होती है ठीक है तो ये थी four basic terms तो इस question का right answer होगा हमारे पास option number two तो अगर एक test valid है तो ही उसको reliable हम बोलेंगे next question is plagorism in research is ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ plagorism का मतलब क्या होता है ठीक है किसी चीज को copy करना अब मान लिजे कि ये question है मैंने as it is google से copy किया तो मुझ भी case भी हो सकते plagorism का कि मैंने copy किये इन previous data अगर हम किसी पहले के data को पुराने data को यूज करते हैं ठीक है तो क्या होगा वो उसका एक creative use होगा sorry यहाँ पर बोला गया है कि किसी previous data का creative use यानि कि उसी में थोड़े बहुत changes करके अगर हम उसको use करते हैं तो क्या उसको plagorism बोला जाएगा next है copying essential information and making use of it ठीक है जो भी essential information है जैसे माली जो मुझे अभी mcqs की जरूरत थी तो मैंने इसको copy कर लिया and इसको use भी कर रही हैं तो क्या इसको plagorism बोलेंगे next है quoting someone and citing him और her ठीक है यानि कि किसी particular person को यहाँ पर हम quote करेंगे उसका नाम यूज करेंगे उसकी statements यूज करेंगे ठीक है next है referring to previous data and working over it with new objective यानि कि पुराना ही data हम use कर रहे हैं किसी पुरानी research का data हम use कर रहे हैं लेकिन हमारा objective जो है वो नया है ठीक है कुछ fresh theme हम लोग लेकर चले हैं लेकिन data पुराना ही है ठीक है तो यहाँ पर right answer होगा हमारे पास option number one sorry option number two that is किसी की essential information को copy करना and उसको use क ठीक है so plagiarism क्या होता है plagiarism एक moral होता है ठीक है इसको हम बोलते है moral ethical and legal issue तो इसी वज़े से मैंने आप लोगों को बताया कि अगर plagiarism होगा आप लोगों की research paper में तो आप लोगों पे case भी कर सकता है कोई person ठीक है तो यह बहुत important concept है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए next question is a researcher uses data of an earlier research paper and published a new research paper तो this is called ठीक है तो question वही है fifth question की तरह ही है बस इसमें थोड़ी सी statement को complicate किया गया है ठीक है तो यहाँ भी यह बोला गया है कि अगर हम किसी पुराने research paper से उसके data को use करते हैं ठीक है अपने paper में उसको add कर देते हैं publish कर देते हैं तो वो क्या होगा ethical है ठीक की ठीक काम है ठीक है तो इसका direct answer आप लोग बता सकते हो कि यह एक unethical हो सकता है यह unethic चीज है ठीक है next question is in which of the following there is considerable scope for violation of research ethics तो अगे यहाँ पर research की जो नेतिकता है उनको violate करने से related चीज़े हैं तो यहाँ पर पहला है proper formulation, data interpretation, hypothesis making, reporting of research result using research tools prepared by अधिक है ठीक है तो किस basis पे ठीक है हम बोल सकते हैं कि जो research ethics है उसको हम violate कर रहे हैं ठीक है तो पहला तो यहाँ पर यह है कि अगर हम लोग data को interpret कर रहे हैं तो वो एक research violation का ही part है ठीक है दूसरा हो सकता है कि reporting of research result next है using research tools prepared by others ठीक है यानि कि किसी और ने research tools generate किये थे बनाये थे use हम उनको कर रहे हैं ठीक है तो right answer है option number 3 that is B, D and E next question is assertion and reason ठीक है तो इसका logic मैं बता चुकी हूँ कि reason से पहले आप लोग because add कर दो easily question solve हो जाएंगे ठीक है तो assertion में बोला गया है कि research ethics and its observance are necessary for the interest of credibility and quality of research यानि कि जो research ethics है ठीक है और इसकी जो observance है ठीक है यानि कि उसका जो अनुसंधान का जो पालन है ठीक है यह बहुत जरूरी होते हैं क्यूं जरूरी होते हैं for the interest of credibility and research की quality को enhance करने के लिए क्योंकि reason दिया गया है the policy making bodies have to be accountable for pursuing research with an eye on promoting excellence ठीक है यानि कि जो policy making bodies होती है जो policies बनाती है research related ठीक है यह क्या करते हैं यह करते हैं accountable for pursuing research with an eye on promoting excellence यानि कि इनका main focus जो है वो excellence को promote करने में होता है ठीक है उनको जवाब दाही करनी होती है वहाँ पे तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि both a and r are true and जो r है वो a की correct explanation है यहाँ पे बोला गया है कि a और r दोनों true है बट r जो है इसकी correct explanation नहीं है a is true, r is false, a is false, r is true ठीक है तो यहाँ पे आप लोग इसलिए देख सकते हो कि जो statement first है कि इसमें जो भी research ethics होते है न इसमें interest of credibility और research की quality पे focus करना बहुत ज़रूरी होता है इसलिए इनको develop किया गया है तो a जो है वो बिलकुल correct है ठीक है तो option number four eliminate हो जाएगा reason क्या है कि policy making bodies जो होती जो भी लोग policies बनाते हैं ये rules, regulations को बनाते हैं उनको excellence पे जो है हमेशा ध्यान रखना पड़ता है ठीक है उसको promote करने पे हमेशा focus करना पड़ता है इसलिए ये research ethics जो है वो design किये गए है तो right answer होगा हमारे पास option number one that is a जो है correct है, r भी correct है and r is the right explanation of assertion next question is which of the following not support practice of ethics in research ठीक है तो यहाँ पे not पे focus करना है maximum students जो है फोकस नहीं करते है and question जो है वो गलत हो जाता है ठीक है, so क्या है ये not support practice in ethics in research तो पहला option है restricting access to participants identification यानि कि जितने भी participants होते हैं जो भी research में participate ले रहे हैं, participate कर रहे हैं, उनकी identification के through उनको हम लोग access नहीं देंगे, restrict कर देंगे access को next है revealing information or participant only with written consent ठीक है लेकिन क्या बोला है यहाँ पे कि written consent यानि कि सिरफ लिखित में ही उनको हम लोग क्या करेंगे information reveal करेंगे next is disclosing the data subsets यानि कि जो भी data के subset होते हैं उसको उसका खुलासा कर देना, सबको वो चीज़ें बता देना next आता है हमारे पास restricting access to data instruments where the participant is identified ठीक है यानि कि जितने भी हमारे पास data instruments है, data के उपकरण है, tools भी यहाँ पे हो सकता है ठीक है data के tools जो भी है ठीक है उनको क्या करना, उनके access को restrict कर देना जहाँ पे भी participant की identity use होगी ठीक है तो यह भी बहुत direct question है कि जो भी हमारे data के subsets होते हैं ठीक है उसको disclose करना, इसको हम लोग research ethics में add नहीं करते हैं ठीक है तो right answer होगा option number 3 next question is using someone else research without due acknowledgement is called as यानि कि कि किसी की knowledge के बिना, अब जैसे मियान लीजे कि आप लोगों ने कोई poem लिखी है ठीक है आप लोगों की permission के बिना मैं उस poem को कही public place में सुना रही हूँ या फिर मैंने एक book में publish कर दिया उसको अपना नाम लेकर के ठीक है तो यह सब चीजें आती है किसके अंडर copyright, plagorism, publication and patent ठीक है तो यह सब चीजें आती है research के case में किसके अंडर plagorism के अंडर copyright भी वही होता है कि अगर हम किसी की चीज को use करते हैं without उनकी permission तो copyright का भी charge हम लोगों पे लग सकता है लेकिन research में हम लोग generally use करते हैं plagorism term को ठीक है तो right answer है option number two तो यह थे हमारे आज के 10 questions आप लोग comment section पे मुझे बता सकते हो कि आपने 10 में से कितना score किया है and इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी query है किसी भी question में तो आप लोग comment करके हमें बता सकते हो so आज के लिए सिरफ इतना ही thank you so much for watching this video